हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए धोती salwar लेकर आई हूँ और इसकी कटिंग करने के लिए मैंने टू एंड हाफ मीटर कपड़ा लिया है और ये हमारी धोती salwar चालीस इंच की सिल के तैयार होगी और ये वीडियो हम एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर बना रहे हैं। इस वीडियो में हम ये बताने वाले हैं कि जो धोती salwar है वो साइड से क्यों उचकती है पहनने के बाद, मतलब ऊँची क्यों होती है। तो सबसे पहले हम इसमें बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमने कपड़े को एक बार फोल्ड किया है और हम इस salwar में सिक्स इंच की बेल्ट बना रहे हैं और तो हम पहला मार्क सिक्स इंच पर करेंगे। तो हमें यहाँ पे सिक्स इंच पे मार्क करना है और टू इंच हम इसमें डोरी वाला हिस्सा बनाने के लिए और सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारी जो बेल्ट है हमने उसकी लेंथ एट इंच ली है। बेल्ट की चौड़ाई हम कमर के अकॉर्डिंग लेते हैं, जैसे कि कमर है हमारी थर्टी इंच और हमारा ये कपड़ा फोल्ड है तो बेल्ट हम फोल्ड करके ट्वेंटी इंच ले रहे हैं। तो इस बेल्ट में हमने फोल्ड करके टेन इंच ऐड किया है लूजिंग के लिए और सिलाई के लिए। तो यहाँ पे हम टेन इंच और अधिक कपड़ा रख रहे हैं, आप सेवन से एट इंच भी रख सकती हैं। इस तरह हमने बेल्ट की कटिंग की है। बेल्ट की कटिंग करने के बाद हम जो salwar है इसकी कली कट करना बताएंगे। तो यहाँ पे हम कपड़े को पेपर पे फोल्ड करना बता रहे हैं। ये कपड़े की चौड़ाई है और ये अर्ज है। हमें कपड़े को ऐसे चौड़ाई में फोल्ड करना है। ये हमारा टू एंड हाफ मीटर कपड़ा है, इसे हमने एक बार ऐसे फोल्ड किया है और फिर हम इसे ऐसे तिरछा फोल्ड करेंगे। तो खुली साइड की तरफ से हमें इसे ऐसे बंद साइड की तरफ तिरछा करना है। तो यहाँ पे हमने कपड़े को ऐसे तिरछा फोल्ड किया है। इस तरह हमारा जो कपड़ा है वो हमारा फोल्ड लेयर में है। अब हमें एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी हमें कटिंग करनी है। तो पहले हम इस पेन से मार्क करेंगे जो हमारी एक्स्ट्रा फैब्रिक है और यहाँ पे हमें इसकी कटिंग करनी है। तो अब हम कटिंग कर रहे हैं। कटिंग करने के बाद अब हम ड्राफ्टिंग करना बताएंगे कि किस तरीके से हमें कपड़े पर ड्राफ्टिंग करनी है। तो हमने इसे तिरछा फोल्ड किया है और जिस साइड से हम ड्राफ्टिंग करेंगे इधर की साइड से हमें ड्राफ्टिंग करनी है और एक साइड तो ये खुली हुई है कपड़े की और दूसरी साइड जो ये बंद है इसे आप कट कर लेना। ये साइड बंद है एक तरफ की। इसके बाद इस कोने पर हमें मोहरी की ड्राफ्टिंग करनी है। यहाँ पे हम मोहरी की ड्राफ्टिंग करेंगे और इसी तरफ हमें यहाँ पे आसन की ड्राफ्टिंग करनी है। तो दूसरे कोने पर हम आसन की ड्राफ्टिंग करेंगे और तीसरे कोने पर हमें यहाँ पे वन एंड हाफ इंच के करीब कट लगाना है। यहाँ से हम डिज़ाइन करते हैं dhoti salwar को। तो पहले कोने पर हमारी मोहरी हो गई, दूसरे कोने पर आसन, तीसरे कोने पर हमारा ये वन एंड हाफ इंच का कट हो गया। अब हम कपड़े को फोल्ड करना बता रहे हैं। हमारा जो जितना भी कपड़ा है हमने इसे एक बार फोल्ड किया है और ये इसका अर्ज़ है और इसकी ये चौड़ाई है। तो कपड़े को हमने चौड़ाई में फोल्ड किया है। अब हम कपड़े को ऐसे तिरछा फोल्ड करेंगे। तो यहाँ से हमें कोने को ऐसे तिरछा फोल्ड करना है। तो इस तरह मैंने कपड़े को तिरछा फोल्ड किया है और जो हमारी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे। और ड्राफ्टिंग हमें इस तरफ से करनी है और ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट करेंगे। तो आप इसे ऐसे कट कर लें। तो यहाँ पे हमने ये कटिंग की है। कटिंग करने के बाद एक साइड कपड़े की खुली हुई है, दूसरी साइड बंद है। तो जो साइड बंद है इसे भी हम कट करेंगे। तो यहाँ पे हमें इस साइड को कट करना है। यहाँ पे हमने ये कटिंग की है। अब हम पार्ट्स की लेंथ ले रहे हैं। तो हमारी जो बेल्ट है वो सिक्स इंच की सिल के तैयार होगी और पार्ट्स की जो लेंथ है वो हम थर्टी फाइव इंच ले रहे हैं और ये पीस हमारे थर्टी फोर इंच के सिल के तैयार होंगे। तो हमने लेंथ थर्टी फाइव इंच ली है, सिक्स इंच की हमारी बेल्ट सिल के तैयार होगी। टोटल हमारी जो dhoti salwar है वो चालीस इंच की सिल के तैयार होगी। अब हम मोहरी की ड्राफ्टिंग करेंगे। तो मोहरी की ड्राफ्टिंग करने के लिए हमें मोहरी सिक्स इंच रखनी है। तो हम सिक्स इंच पर ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे। ध्यान रखें, लाइन ड्रॉ करने से पहले वन साइड की तरफ से इस कोने पर हमें इंची टेप को रखना, ध्यान रखें वन साइड की तरफ से जितनी आप मोहरी रखना चाहती हैं उतना आप मार्क करें। मैं सिक्स इंच की मोहरी रखना चाहती हूँ, मैंने सिक्स इंच पे मार्क करके फिर हमने इसे ऐसे तिरछा किया है। इस तरह से जो ये मोहरी है सीधी होती है। यदि हम इसे ऐसे सीधा कट करेंगे तो यहाँ पे जो मोहरी है वो हमारी सही नहीं आएगी। तो मोहरी को हम सही करने का यही तरीका है, वन साइड की तरफ से जितनी आप मोहरी रखना चाहती हैं उतने इंच पर आपको मार्क करना है, तब कटिंग करें। हम आपको एक बार पेपर पर भी बता रहे हैं। जैसे कि हमने ऐसे सीधा मार्क किया है मोहरी पर और हम जैसे कि मोहरी रख रहे हैं सिक्स इंच, तो यहाँ पे मैं समझाने के लिए डेढ़ इंच पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर रही हूँ मोहरी के लिए। वन एंड हाफ इंच पे मैंने ऐसे सीधी लाइन ड्रॉ की है। अब हम इसे कट करेंगे। तो जब हम सीधी लाइन ड्रॉ करते हैं और उसे कट करते हैं तो ये मोहरी है, ये वी शेप में आती है, तो ये बिल्कुल गलत है। और जो हमने ये आपको तरीका बताया है अब हम आपको वो बताते हैं। जैसे कि हम मोहरी डेढ़ इंच रख रहे हैं तो वन साइड की तरफ से हमें डेढ़ इंच पे मार्क करना है। जितनी आप मोहरी रखना चाहती हैं पहले आप वो कोने पर इंची टेप को रख के उतने पर मार्क करें, फिर आपको इसे ऐसे तिरछा करना है जितनी आप मोहरी रखना चाहती हैं। तो मैंने इसे डेढ़ इंच तक तिरछा किया है। वन साइड की तरफ से भी मैंने डेढ़ इंच पे मार्क किया है। मैं इसे यदि मोहरी को हम ऐसे सीधा रखेंगे तो ये वी शेप में आती है। मैं आपको कटिंग करके बताती हूँ। जो मैंने आपको तरीका बताया है, पहले हम उसको कट करेंगे। तो इस तरीके से मोहरी हमारी सीधी आएगी, बिल्कुल सीधी कट होके आएगी इस तरह से। ये तरीका हमारा बिल्कुल सही है और अधिकतर जितने भी लोग हैं वो ऐसे ही कट करना बताते हैं, बाद में उसे सही कर लेते हैं। तो इस तरह से मोहरी हमारी वी शेप में आती है, ये बिल्कुल गलत है। तो इस तरह आप मोहरी की ड्राफ्टिंग करें जैसे हमने आपको बताया है। अब हम मोहरी की कटिंग कर रहे हैं, तो ऐसे हमें लाइन से इस मोहरी को कट करना है। यदि आप salwar की लेंथ कम रखना चाहती हैं तो आप इसकी लेंथ कम रख सकती हैं, जो हमने कली कट की है। तो यहाँ पे हमने ये मोहरी की ड्राफ्टिंग की है। अब हम आपको आसन की ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। आसन की ड्राफ्टिंग हम इधर की साइड से बता रहे हैं। तो यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है कि इधर की जो साइड है, इधर की साइड से salwar पहनने के बाद उचकती है, ऊंची हो जाती है। तो उसी समस्या को दूर करने के लिए हमने ये dhoti salwar की वीडियो बनाई है। तो सबसे पहले हमें आसन की ड्राफ्टिंग करनी है। तो सिक्स इंच का आसन हमारा बेल्ट में रहेगा और टेन इंच का जो हम आसन तैयार करेंगे वो हम इन पीस में करेंगे। तो यहाँ पे हम आसन की लेंथ टेन इंच ले रहे हैं। पहले हमें टेन इंच पे मार्क करना है। आसन हमारा टेन इंच का सिल के तैयार होगा। तो पहला मार्क हमने टेन इंच पे किया है और दूसरा मार्क हम इलेवन इंच पे करेंगे, क्योंकि वन इंच हम सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने जो आसन है उसकी लेंथ हमने इलेवन इंच ली है। तो यहाँ पे हमने इलेवन इंच पे मार्क किया है। अब हम आसन की चौड़ाई ले रहे हैं। आसन की चौड़ाई हमें थ्री एंड हाफ इंच रखनी है। आप वन एंड हाफ इंच रखती होंगी या टू इंच रखती होंगी। हमें आसन की जो चौड़ाई है वो हमें थ्री एंड हाफ इंच रखनी है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, आसन की जो चौड़ाई है आप थ्री एंड हाफ इंच रखें। और इसके बाद थ्री एंड हाफ इंच तक हमें ऐसे बॉक्स बनाना है, सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। और फिर हमें यहाँ पे वन एंड हाफ इंच पे गोलाई करनी है। तो यहाँ पे हम वन एंड हाफ इंच पे गोलाई कर रहे हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम आपको एक बात बताना चाहते हैं, आसन की चौड़ाई आप हर साइज़ में थ्री इंच रख सकती हैं, लेंथ आप साइज़ के अकॉर्डिंग रखें। और अब हम आसन की कटिंग कर रहे हैं। तो इस तरह हमें आसन की कटिंग करनी है। यहाँ पे हम आपको एक बात बताना चाहते हैं, आसन की जो हमने चौड़ाई थ्री एंड हाफ इंच पे की है, इससे साइड की जो लेंथ है वो बढ़ जाती है। इस साइड की लेंथ हमारी बढ़ जाएगी ऐसे आसन की अधिक चौड़ाई से, तो जो salwar है वो ऊपर की तरफ नहीं उचकेगी। तो सिर्फ इसमें यही कमी रहती थी, आपकी जो salwar है पहनने के बाद ऊपर की तरफ होती थी। तो यहाँ पे एक साइड की तरफ हमने मोहरी की ड्राफ्टिंग की, दूसरी साइड की तरफ हमने आसन की ड्राफ्टिंग की और जो हमारा तीसरा कोना है यहाँ पे हम वन एंड हाफ इंच का कट करेंगे। सिर्फ हम ये कट डिज़ाइन के लिए करते हैं, जो साइड में dhoti salwar में डिज़ाइन होता है उसके लिए हम यहाँ पे वन एंड हाफ इंच पे कटिंग करते हैं। तो यहाँ पे हम वन एंड हाफ़ इंच तक इस कपड़े को ऐसे कट करेंगे। तो यहाँ पे जो dhoti salwar है, इसकी जो कटिंग है वो हमारी कंप्लीट हो गई है और ये salwar के हमारे टू पीस हैं। और फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके भी बताएँ हमारी जो ये धोती salwar है इसका जो तरीका है आपको कैसा लगा है। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको इसकी सिलाई नहीं बताएंगे, सिर्फ हमने इसकी आपको कटिंग करना बताया है। और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।